Hello my dear students, welcome to all of you. In this video we are discussing important physics question Bsc 2nd year. हम इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे Bsc 2nd year के जो दोनों पेपर है, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर, उनके जितने भी Physics के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उनके बारे में। सबसे पहले मैंने ये पेज इसलिए रखा है ताकि आपको सिलेबस का एक बार आइडिया हो जाए कि ये सारे के सारे आपकी जो यूनिट या चैप्टर है, ठीक है। यहीं से हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस की। सबसे पहले हम बात करते हैं unit number first, paper number first की बात करेंगे। Bsc 2nd year का ये वीडियो है बच्चों। पहला पेपर है आपका और फर्स्ट पेपर में पहला जो क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस जो क्वेश्चन पेपर की यदि मैं बात करूं बच्चों, इसमें से 70 से 80% के अप्रोक्सीमेट आपका मेन एग्जाम में आएगा ही आएगा। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा और आप अपने जितने भी फ्रेंड्स वगैरह उनके साथ में वीडियो को शेयर करेंगे। बढ़ते हैं आगे, फर्स्ट पेपर की बात करते हैं। फर्स्ट पेपर की यूनिट नंबर 1 में आते हैं तो पहला जो क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा what is the meaning of chromatic aberrations, write its case, define achromatism. First question रहेगा आपका। सेकंड क्वेश्चन रहेगा what is monochromatic aberrations, name the monochromatic aberrations in the image form by lens. ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो पूछे जाएंगे एग्जाम में। इसके बाद में जो थर्ड क्वेश्चन रहेगा हमारा वो रहेगा व्हाट इज रिजोनेंस। ये हमारा शॉर्ट क्वेश्चन है जो कि 2 मार्क्स का आता है आपका। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टेशनरी वेव क्या होता है, उसका टाइप्स वगैरह ये आपको पढ़ना है बच्चों। वेव पैकेट की definition, phase velocity, group velocity, है ना, ये सारे 2 मार्क्स के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चंस वगैरह हैं। फिर आता है फर्मेट प्रिंसिपल, इसका ड्यूड्यूस, अ, करना आपको, रिफ्लेक्शन निकालना है और साथ ही साथ में रिफ्लेक्शन निकालना है। दोनों डेरिवेशन है छोटे छोटे से पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग जो कि सोल्व होते हैं। आप एक बार यदि सोल्व करने की कोशिश करोगे तो हो जाएंगे बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, आगे बढ़ते हैं फर्स्ट यूनिट के अंदर ही। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा deduce Lagrange equations of magnifications. उसके बाद में हाइगन आईपी से हमारा और रामसदीन आईपी से, इन दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन तो 101% मेन एग्जाम में आ ही गया, आपको देखने का मिलेगा ही मिलेगा बच्चों। बढ़ते हैं आगे। और एब्रेशन से ऑप्टिकल इमेज, ये भी आया हुआ क्वेश्चन है बहुत बार एग्जाम में। स्फेरिकल एब्रेशन से और एक्रोमेटिज्म, ये सारे क्वेश्चन हमारे जो यूनिट नंबर फर्स्ट के, इसमें से आपको 3 क्वेश्चन तो मेन एग्जाम में आराम से मिल ही जाएंगे यूनिट नंबर फर्स्ट में। बढ़ते हैं आगे, यूनिट नंबर सेकंड की बात करते हैं बच्चों। How are the Newton's ring affected if a white light source is used in place of the sodium light, जिसको हम बोलते हैं मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्सेस। अब यहाँ पे सेकेंड यूनिट का जो पहला क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है एग्जाम में 3 से 4 बार मेन एग्जाम जो कि DAVV की, उसके बाद में जो कोहेरेंट और नॉन कोहेरेंट सोर्स, ये वाला भी क्वेश्चन काफ़ी टाइम से पूछा गया है बच्चों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है thickness of refractive index Michelson interferometer, ये भी पूछा गया है। ये जितने भी इम्पोर्टेंट आप लोगों को इस वीडियो में नज़र आ रहे हैं बच्चों, ये तो आपको करना ही करना है। यदि आप इतने भी कर लोगे तो आराम से पास हो जाओगे। मतलब आपको फोर्टी नंबर के क्वेश्चन पेपर में थर्टी नंबर से ऊपर आराम से आ जाएँगे बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के थ्रू आपको वेवलेंथ और वन स्लिट जो कवर करते हैं उसके बारे में आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है दोनों फिनोमिना को। इंटरफेरेंस ऑफ लाइट का फिनोमिना पूछा गया है कि कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस क्या होता है, इसके लिए कंडीशंस कौन कौन सी आवश्यक है, नेसेसरी है। Difference between Haidinger fringes and Newton fringes में दोनों में अंतर क्या होता है, इसके बारे में यहाँ पे पूछा है, डिफरेंस पूछा है। कंस्ट्रक्शन से वर्किंग पूछा है रेलेज रिफ्रैक्टोमीटर के बारे में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Michelson interferometer hundred and one percent main exam में आ ही गया बच्चों, ठीक है। Draw the structures of Fabry Perot interferometer, ये भी हंड्रेड एंड वन परसेंट इस मेन एग्जाम में आपकी आएगा ही आएगा बच्चों। तो ये हमारे यूनिट नंबर सेकंड के क्वेश्चन थे। उम्मीद करता हूँ आप लोग इतने क्वेश्चन तो आराम से कर ही लोगे। यूनिट नंबर थर्ड की बात करते हैं, compare between Fresnel glass and Fraunhofer glass diffractions. ये कभी-कभी ये फ्रेशनल डिफ्रेक्शन और फ्राउनहोफर डिफ्रेक्शन के नाम से भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है बच्चों। और इसी यूनिट में एक और क्वेश्चन आप लगा लीजिए कि जो ये डिफ्रेक्शन का जो मीनिंग वगैरह होता है इसके बारे में पूछा है इन्होंने, ये टू मार्क्स के अकॉर्डिंग पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं थर्ड यूनिट के नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कनकेव रिफ्लेक्शन ग्रेटिंग सुपरियर, इसके बारे में आपको पूछा गया है with the plane diffraction grating के अंदर। रिजॉल्विंग पावर ऑफ टेलीस्कोप काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। इसी तरह से रिजॉल्विंग लिमिट निकालना है माइक्रोस्कोप की, ये भी पूछा गया इंपॉर्टेंट है। पाशन रंग माउंटिंग इन सुपीरियर, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। इसके बाद में यदि टू नंबर के हिसाब से बात करें तो ये जो explain Fresnel half period zone, ये आया हुआ क्वेश्चन है टू मार्क्स में, इसको आपको करके जाना है, इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। और ये, ये यही क्वेश्चन आपका लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से यदि देखा जाए तो भी बनेगा, तो इस तरह से बनेगा कि व्हाट इज़ जोन प्लेट क्या होती है, उसी के अंदर कंस्ट्रक्टेड इनको बनाना, फ्रेनल ने इसका किस तरह से एक्सपेरिमेंट किया है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं फ्राउनहोफर डिफ्रेक्शन के बाद बात करते हैं, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में बात करते हैं, जिसमें रेलेज क्राइटेरियन आता है, रिजोल्यूशन का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। और फ्राउनहोफर डिफ्रेक्शन है, सर्कुलर एपरेचर है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद में डिड्यूस करना है resolving power Fabry Perot interferometer के अंदर, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थर्ड यूनिट के इतने ही क्वेश्चन है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, पूछे जाएंगे मेन एग्जाम में। यूनिट नंबर फोर की बात करते हैं, डिफ्रेंशिएट निकालना है plane of vibrations and the plane of polarization के बीच में। फिर नेक्स्ट फिर डिफ्रेक्शन है अनपोलराइज लाइट और पोलराइज लाइट के बीच में।
यूनिएक्सियल क्रिस्टल के बारे में पूछा है, पोलराइजेशन ऑफ लाइट के बारे में पूछा है वापस से रिटर्न में, डबल रिफ्लेक्शन के बारे में पूछा है यहाँ पे, रिफ्लेक्शन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वार्टर हाफ वेव प्लेट्स और कंस्ट्रक्शन वर्किंग, निकोल प्रिज्म हो गया, ऑप्टिकल रोटेशन हो गया, कंस्ट्रक्शन हो गई, वर्किंग हो गई, बेबीनेट कंपेंसेटर की, ये काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है लास्ट वाला जो क्वेश्चन है ये। इस तरह से फोर्थ यूनिट के क्वेश्चन है बच्चों, यही क्वेश्चन आप लोगों को करना है। इसके अलावा आप शॉर्ट क्वेश्चन कर सकते हो टू नंबर के अकॉर्डिंग, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। जैसे यूनिट नंबर फिफ्थ की बात करते हैं तो जो पल्स डिस्पर्जन अल्टर एन्यूएशंस वगैरह है, पार्ट ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स के जो पार्ट होते हैं, ऑप्टिकल फाइबर क्या होते हैं, इसके पार्ट्स क्या क्या होते हैं, इंडेक्स फाइबर क्या होता है, स्टेप इंडेक्स फाइबर और ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर, ये ऑप्टिकल फाइबर के ही टाइप से होते हैं बच्चों। तो ये जितने भी क्वेश्चन है टू मार्क्स के अकॉर्डिंग पूछे जा सकते हैं, इनको आपको पढ़ लेना है एक एक बार। बाकी लॉन्ग क्वेश्चन की बात करें फाइव नंबर के अकॉर्डिंग तो होलोग्राफी हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। अब इसमें से मैं आपको hundred and one percent surety के साथ बता सकता हूँ कौन सा क्वेश्चन आएगा ही आएगा। आइंस्टीन ए बी कोफिशिएंट आ गया हंड्रेड परसेंट, ये नहीं आया तो ये जो स्पॉन्टेनियस एमिशन और स्टिमुलेटेड एमिशन इनमें डिफरेंस आएगा, और ये दोनों नहीं आया तो लेजर तो एक हंड्रेड परसेंट फिक्स है दोनों में से, रूबी लेजर है, हीलियम नियॉन लेजर का अभी से आप याद कर लीजिए, मैंने एग्जाम में हंड्रेड एंड वन परसेंट आ गया बच्चों। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे नॉन लीनियर ऑप्टिक्स वगैरह है, इसमें से काफ़ी ज़्यादा पूछा गया है अभी तक और पूछा जाएगा। इस तरह से फर्स्ट पेपर हमारा फिनिश होता है। सेकंड पेपर पे आते हैं हम Physics के, electrostatic, magnetostatics and electrodynamic. First paper आपका ऑप्टिक्स था पूरा। सेकंड पेपर की फर्स्ट यूनिट पे आते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में हम, पूरा ट्वेल्थ का इसके अंदर बच्चों। यूनिट नंबर फर्स्ट की यदि हम बात करते हैं बच्चों तो जिसका पहला जो क्वेश्चन है वो आएगा सबसे पहले कूलम्ब्स लॉ। काफ़ी ज़्यादा पढ़ा हो वेक्टर फॉर्म में, इसको जब रिप्रेजेंट करोगे तो वेक्टर का सिंबल लगा के आर कैरेट से इसको रिप्रेजेंट कर देना लास्ट इक्वेशन को, क्योंकि आर कैरेट यहाँ पे एक यूनिट वेक्टर को रिप्रेजेंट करता है। आगे बढ़ते हैं, पोलर और नॉन पोलर डाइलेक्ट्रिक्स, जो डाइलेक्ट्रिक्स वगैरह होती है उसके बारे में एक्सप्लेन करना आपको। यहाँ पे ड्राइव करना आपको डाइलेक्ट्रिक्स एंड इलेक्ट्रिक ससेप्टेबिलिटी के बीच में रिलेशन बताना है, कंटिन्यूटी ऑफ इक्वेशन बतानी, चार्ज और स्टेडी करंट के बारे में, डायपोल मोमेंटम बताना, एंड ऑन पोजीशन और ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन दोनों थ्योरम के लिए। पूरा ट्वेल्थ का बच्चों। इलेक्ट्रिक फ्लक्स की डेफिनेशन है, गॉस थ्योरम है, और E equal to minus del V, ये बहुत बार पूछा गया है, मतलब कम से कम दस साल में से सात बार तो ये पूछा गया है रिलेशन, जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है हमारा उसके बारे में, और ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है इन दोनों के बीच में रिलेशन। ठीक है बच्चों, बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे आता है नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, हमारी आती क्लाउसियस मोसोट इक्वेशन है। उसके बाद में ये वाला जो ऊपर वाला क्वेश्चन है ई डी और पी में रिलेशन, जो कि पोलराइजेशन हमारा वेक्टर होता है पी, इलेक्ट्रिक फील्ड ई होता है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर डी होता है, इन तीनों के बीच में रिलेशनशिप एक्सप्लेन करना है। लाप्लास और पॉइजन इक्वेशन के बारे में पूछा गया है। यूनिट नंबर सेकंड में आते हैं, डायपोल मोमेंटम निकालना, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंटम किसी लूप का N I A equal to भी प्रूफ करने का आ सकता है डायरेक्ट। ई एच अपन में फोर पाई एम ये भी पूछा गया बच्चों। लोरेंज फोर्स की डेफिनेशन भी आई है अभी, एम्पियर सर्किटल लॉ हो गया, ये एक ड्राइव करना है, divergent B equal to zero होता है, curl B equal to mu naught J से रिप्रेजेंट करते हैं। बायो सेवर्ट लॉ भी आएगा, लोरेंज लॉ आ गया, बायो सेवर्ट लॉ भी आ गया, फाइव नंबर के अकॉर्डिंग आएगा बच्चों। J bound equal to curl M, ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जितने मैंने टिक लगा, इसमें से आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट एक क्वेश्चन मिल ही जाएगा बच्चों। बी एच एम में रिलेशनशिप, थर्ड यूनिट की बात करते हैं, रूट मीन से स्क्वायर हो गया, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू हो गया, करंट एंड पोटेंशियल के लिए इम्पीडेंस, रिजोनेंस, पावर फैक्टर हो गई। ये सारी चीज़ें अल्टरनेटिंग करंट एसी सर्किट के अंदर किस तरह से निकाली जाती है उसके बारे में पूछा गया है। Difference between series and parallel resonant circuit के बारे में, एलसीआर सर्किट के बारे में पूछा गया, पूरा कनेक्शन देना आपको, किस तरह से कनेक्शन वगैरह उसका लगाया जाता है। और सर्किट डायग्राम के बाद में एलसीआर के अंदर सारी चीज़ एक्सप्लेन करना है, इम्पीडेंस फाइंड आउट करना है, voltage potential difference, phase difference, total voltage, phase difference हो जाएगा, एंगल, फेजर आरेख, फे, फेजर डायग्राम जो होता है उसका, ये सारी चीज़ एक्सप्लेन करना है। रूट मीन स्क्वायर की वैल्यू निकालना है अल्टरनेटिंग करंट में। फिर आता है कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में, पैरेलल रिजोनेंट सर्किट होता है, ये नेटवर्क वाला क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वाइड येलो नेटवर्क वाला। फिनोमिना पूछा है चार्जिंग और डिस्चार्जिंग का। यूनिट नंबर फोर्थ की बात करते हैं, sensitivity of C R hundred percent आएगा, बहुत बार पूछा गया है। दो नंबर के हिसाब से मास स्पेक्ट्रोग्राफ हो गया, वेलोसिटी सिलेक्टर हो गया और मैग्नेटिक लेंस की वर्किंग और कंस्ट्रक्शन हो गया, ये सारे टू मार्क्स के अकॉर्डिंग क्वेश्चन है। फिर आते हैं लॉन्ग क्वेश्चन, लीनियर एक्सेलरेटर है, साइक्लोट्रॉन है पूरा, Thomson parabolic Q by M method है और स्पेसिफिक चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन है E by M method. Q by M और ई बाई एम मेथड दोनों अलग अलग होती है बच्चों। लास्ट यूनिट की बात करते हैं इस पेपर की, मैग्नेटिक फ्लक्स को डिफाइन करना है, फेराडे लॉ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के काफ़ी बार पूछे गए, इसी को इंटीग्रेशन और डिफरेंशियल फॉर्म में पूछा गया फेराडे लॉ को। मैक्सवेल इक्वेशन पूछी गई है, सेल्फ इंडक्शन और म्यूचुअल इंडक्शन में डिफरेंस भी पूछा गया बच्चों। रेलेज मेथड वगैरह के बारे में पढ़ लेना। एम्पियर सर्किटल लॉ जो होता है, ये यहाँ पे जो एम्पियर लॉ है वो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का आपको यहाँ पे मिलेगा, ये रिलेशन वगैरह है मैक्सवेल इक्वेशन का चारों का। उसके बाद में ट्रांसफार्मर का कंस्ट्रक्शन और वर्किंग और प्रिंसिपल लिखना है, म्यूचुअल इंडक्टेंस के बारे में लिखना है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के कैरेक्टरिस्टिक्स लिखना है, डिड्यूस करना है रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन के बारे में। उसके बाद में शॉर्ट नोट बताना आपको, पोलराइजेशन के बारे में लिखना है, रिफ्लेक्स फ्रेनल जो रिलेशन था, फ्रेनल ने जो रिलेशन दिया उसके बारे में। और टू नंबर के हिसाब से जो लास्ट डेफिनेशन ये भी पूछी जा सकती है, रेलेज स्केटरिंग वाली। तो बच्चों उम्मीद करता हूँ आप लोगों के हिसाब से इतने क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा हो गए होंगे। आप इन क्वेश्चन को यदि कर लेते हो तो आपको फोर्टी में से आउट ऑफ थर्टी नंबर तो आराम से आ ही जाएंगे।
बच्चों मतलब फोर्टी में से चालीस में से तीस नंबर तो आपको हाफ एनी कंडीशन आराम से आ ही जाएंगे यदि आप इतने पूरे ओवरऑल क्वेश्चन यदि कर लेते हो तो एक, एक पेपर में। ये मैंने दोनों पेपर के निकाले इंग्लिश मीडियम में। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड के साथ में शेयर कर दीजिए। ठीक है बच्चों, अब इसी के बाद में मैं नेक्स्ट वीडियो हिंदी मीडियम में बनाने वाला हूँ। धन्यवाद।